हेलो मित्रों, इस कहानी का नाम है व्यापारी पिता। कस्बा देहात के बाजार में राहुल की पुश्तैनी परचून की दुकान है। पिता की मौत के बाद से लगभग दस साल से वह इसे चला रहा है। मृदुभाषी होने के कारण उसकी ग्राहकी बहुत अच्छी है और दुकान का काम भी अच्छा चल रहा है। सबसे बड़ी बात यह है कि वह सुबह छः बजे ही दुकान खोल लेता है और रात को साढ़े दस ग्यारह बजे तक दुकान खुली रखता है। दुकान से कभी छुट्टी लेने के बारे में उसने कभी सोचा ही नहीं। घर तीन किलोमीटर दूर गांव में है। आसपास के लोगों से भी उसके संबंध अच्छे हैं और जीवन सुखी चल रहा है। एक दिन अचानक ही जगत शाम को सात बजे दुकान बंद करके घर चला गया। आसपास के दुकानदार सब अपनी अपनी ग्राहकी में व्यस्त थे, इसीलिए उन्हें पता नहीं चला। अगली सुबह भी दुकान देर से खोली और शाम को सात बजे के आसपास दुकान बंद करके जाने लगा। तभी पड़ोसी दुकानदार पास आ गया और पूछा, क्या बात है भाई, जल्दी जा रहे हो? घर में सब कुशल मंगल तो है ना? कल भी जल्दी चले गए थे। राहुल ने कहा, हाँ भाई, वैसे तो सब कुशल मंगल है, पर क्या बताऊँ आपको, मेरी बेटी ढाई साल की हो गई है। जब सुबह दुकान पर आता हूँ तब वो सोए रहती थी और जब रात को जब वापस जाता तब भी सोए रहती। दो ढाई साल में उसने कभी देखा ही नहीं मुझे। परसों रात जब मैं घर गया तो वो जाग रही थी। मुझे देखकर वो दौड़कर माँ की गोद में चढ़ गई और बोली, माई ये कौन है? मुझे तो बहुत धक्का लगा, क्या फ़ायदा है ऐसे जीवन का। <laughs> अब सुबह आठ बजे दुकान खोलूँगा और रात को सात बजे तक घर वापसी। आखिर परिवार को भी तो थोड़ा वक्त दूं। पड़ोसी दुकानदार को लगा कि एक पिता एक व्यापारी से जीत गया है। तो दोस्तों, बहुत ही फ़नी कहानी थी। अगर ये कहानी आपको पसंद आई हो तो इसके बारे में जो भी आपकी प्रतिक्रिया हो वो कमेंट में बताएं और सब्सक्राइब करें। Thank you.